हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है। तो बच्चों 2023 में होने वाले सीबीएसई बोर्ड एग्जामिनेशंस को लेके सीबीएसई के तरफ से एक बड़ी अपडेट आ रही है और ये जो अपडेट है ये हमारे Practical Examination से रिलेटेड है। तो चलिए इस न्यूज़ को हम यहाँ पे पूरा पढ़ते हैं। देखो, लिखा गया है कि सीबीएसई की 12वीं प्रायोगिक परीक्षा में 10 छात्रों का ग्रुप बनाया जाएगा। यहाँ पे ये जो यहाँ पे आप लोगों को मैं न्यूज़ बता रहा हूँ ये स्पेशली क्लास ट्वेल्थ स्टूडेंट्स के लिए है कि क्लास ट्वेल्थ की जो Practical Examinations होंगी तो उनकी जो एग्जामिनेशंस होंगी वो 10 छात्रों के ग्रुप के साथ उनके एग्जामिनेशंस ली जाएंगी। और आगे दिया गया है कि हर ग्रुप के लिए एक्सटर्नल और इंटरनल अलग-अलग होंगे, यानी एक्सटर्नल और इंटरनल जो एग्जामिनेशंस होंगी वो हर ग्रुप की अलग-अलग होंगी। प्रायोगिक परीक्षा लेते हुए की गई फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी भी की भी की जाएगी, यानी कि जो आप लोग की Practical Examinations होंगी उनकी वीडियोग्राफी भी होंगी। ठीक है, परीक्षा समाप्त होने के बाद उसे सीबीएसई वेबसाइट पर दिए गए लिंक पर अपलोड किया जाएगा। और जैसे ही आप लोग की एग्जामिनेशंस ख़त्म हो जाती है तो ख़त्म हो जाने के बाद आपने जो भी प्रैक्टिकल के एग्जामिनेशंस दिए हैं तो सीबीएसई लिंक प्रोवाइड करती है जिसमें स्टूडेंट्स के मार्क्स अपलोड करने रहते हैं, तो वहाँ पे जो भी आपके मार्क्स होंगे तो वो सीबीएसई अपलोड करेंगी और जो भी आप लोगों ने एग्जामिनेशन दिए होंगे तो वो वहाँ पे जो रिजल्ट है वो सीबीएसई को स्कूल वाले आप लोग को, आप लोग के जो स्कूल वाले हैं वो सीबीएसई को देंगी। देन आगे है कि स्कूलों का यह काम हर दिन करना है, मतलब जितने दिन आपकी प्रैक्टिकल के एग्जामिनेशन चलेगी सारे दिन स्कूल यह काम करेगी। यह दिशा निर्देश सीबीएसई द्वारा 12वीं प्रायोगिक परीक्षा और 10वीं आंतरिक मूल्यांकन के दौरान करना है। ठीक है, अब देखो बहुत सारे बच्चे कमेंट करके ये भी पूछ रहे थे कि सर सैम्पल पेपर सीबीएसई ने निकाल दी है तो अब हमारे लिए सबसे बेस्ट बुक कौन सी रहेगी तैयारी करने के लिए। तो देखो मैं आपको सजेशन करूंगा एजुकार्ट की ये क्वेश्चन बैंक। क्यों? क्योंकि इसमें बिल्कुल नए सिलेबस के अनुसार और नए पैटर्न के अनुसार कॉम्पिटेंसी टाइप के आपके क्वेश्चन दिए हुए हैं और स्पेशली बनाया गया है 2023 बोर्ड एग्जामिनेशंस के लिए। जैसा कि आपने सीबीएसई के सैम्पल पेपर में देखा हुआ होगा कि एनसीईआरटी से सीधी सीधी क्वेश्चन उसमें नहीं दी गई है, उसमें पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन दिए गए हैं, यानी कि डायग्राम इस तरह से दिया हुआ रहेगा, इससे रिलेटेड क्वेश्चन होगा जो कि यहाँ पे आप देख रहे होगे। साथ ही साथ इस तरह से बॉक्सेस बने हुए होंगे और इससे रिलेटेड क्वेश्चंस होगा। कुछ और क्वेश्चंस आपका इस तरह से रियल लाइफ से रिलेटेड रहेगा। तो बिल्कुल इसी टाइप के क्वेश्चंस आपके बोर्ड एग्जामिनेशंस में आएंगे। सो इस वजह से मैं आपको रिकमेंड करूंगा ये वाली बुक। ठीक है, इसमें आपको प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस मिल जाएंगे, एनसीईआरटी के भी क्वेश्चन दिए हुए हैं, एनसीईआरटी एग्जाम्पलर के क्वेश्चन दिए हुए हैं। मतलब देखा जाए तो जितने भी चांसेस हैं कि सीबीएसई आपके बोर्ड एग्जामिनेशंस में क्वेश्चंस पूछेगी तो वो सारे क्वेश्चंस आप लोग का इसमें दे दिया गया है। Case study based questions chapter wise और टॉपिक वाइज दिया गया है। तो बहुत ही अच्छी बुक है, इसका मैं डिस्क्रिप्शन पे बाय लिंक दे दे रहा हूँ, आप इसको चाहो तो बाय कर सकते हो।
इसके बाद आगे यहाँ पे दिया गया है कि बोर्ड द्वारा नॉन अटेंडिंग और फ्लाइंग छात्रों को पकड़ने के लिए प्रायोगिक परीक्षा में कड़ाई की गई है। यानी कि बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं जो कि स्कूल रेगुलरली नहीं आते हैं, तो इसके लिए ये वाली कड़ाई की जा रही है। ज्ञात हो कि बड़ी संख्या में नॉन अटेंडिंग छात्र प्रायोगिक परीक्षा में शामिल होते हैं, यानी कि जो बच्चे क्लास नहीं आते हैं तो वे ज़्यादा संख्या में स्कूल्स जाते हैं, ठीक है, एग्जामिनेशंस देने के लिए प्रायोगिक परीक्षा में जाते हैं बट स्कूल्स नहीं जाते हैं, ठीक है। ये छात्र स्कूल के साथ लेन देन करके बिना प्रायोगिक परीक्षा में शामिल हुए अंक प्राप्त कर लेते हैं। यानी कि इसमें ये बताया जा रहा है कि बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने सिर्फ एडमिशन करवा लिया, उनको स्कूल्स नहीं जाने हैं, वे सिर्फ कुछ पैसा दे के स्कूल के साथ सेटिंग वगैरह करके वे सिर्फ अपने मार्क्स को ले लेते हैं, वे प्रैक्टिकल एग्जामिनेशंस देते भी नहीं हैं, ठीक है। तो इसके बारे में यहाँ पे दिया गया है, जिसके वजह से ये सारे चीज़ें जो है सीबीएसई ला रही है, जिसमें आप, आप जो है वीडियो रिकॉर्डिंग भी होगा, दस ग्रुप में स्टूडेंट्स को डिवाइड किया गया है और उसके अनुसार एग्जामिनेशन लिया जा रहा है। देन आगे है कि जिन छात्रों की प्रायोगिक परीक्षा ली जाएगी उनका फ़ोटो के साथ पूरा विवरण भी स्कूल को भेजना है। यानी कि जो भी स्टूडेंट्स एग्जामिनेशन देंगे, जैसे आप इस वीडियो को देख रहे हो, अगर आप एग्जामिनेशन दे रहे हो प्रैक्टिकल की, तो आपकी पूरा जो एक विवरण है, मतलब पूरा आपके बारे में जो भी चीज़ें हैं वो आ, स्कूल वाले सीबीएसई को देंगे, ठीक है। मार्क्स से लेके आपके जितने भी आपके नेम होंगे, आ, सारी चीज़ें आपकी जो पूरी इंफॉर्मेशन है वो सीबीएसई तक जाने वाली है, ठीक है। देन देखो आगे यहाँ पे क्या दिया गया है कि 15 जनवरी के बाद प्रायोगिक परीक्षा, 12वीं प्रायोगिक परीक्षा के अलावा इस बार 12वीं और 10वीं के आंतरिक मूल्यांकन की भी फोटोग्राफी करवानी होंगी। अब देखो यहाँ पे एक चीज़ ये भी दिया गया है, सिर्फ ट्वेल्थ के लिए ही नहीं, टेंथ के लिए भी इसमें ये चीज़ दिया गया है कि जिस तरह से ट्वेल्थ की प्रैक्टिकल एग्जामिनेशंस की वीडियोग्राफी या फोटोग्राफी होगी, बिल्कुल इसी तरह से जो टेंथ के बच्चे हैं उनकी भी वीडियोग्राफी या फोटोग्राफी होनी है। टेंथ के बच्चे का प्रैक्टिकल तो नहीं होगा, लेकिन इंटरनल असेसमेंट में यहाँ पे दिया गया है आंतरिक मूल्यांकन में उनकी फोटोग्राफी होनी है। देन आगे इसमें फिर दिया गया है कि बारहवीं में बिना प्रायोगिक परीक्षा वाले विषय और दसवीं के सभी विषयों में 20 अंकों का आंतरिक मूल्यांकन होता है, ये पता ही होगा आपको। इस बार 15 जनवरी से 15 फरवरी 2023 के बीच प्रायोगिक परीक्षा ली जाएंगी। तो देखो यहाँ पे एग्जामिनेशंस की आप लोग की डेट भी अब दी गई है, ये प्रैक्टिकल एग्जामिनेशंस की। हालांकि 15 फरवरी से हम लोग की जो मेन एग्जामिनेशन है सीबीएसई पहले से डिवाइड डिसाइड की हुई थी, बट यहाँ पे आप लोग की प्रैक्टिकल की जो Datesheet है वो भी यहाँ पे आ चुकी है। सो, ये यहाँ पे एक न्यू अपडेट आई हुई थी सीबीएसई की तरफ से जो मैंने यहाँ पे आप लोगों को दे दी है। और भी इसी तरह की लेटेस्ट वीडियोस पाते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। Thank you, bye bye, मिलते हैं बहुत ही जल्दी दूसरे वीडियोज़ में।